Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान बिजली विभाग की एक और नई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये वेरियस पोस्ट के लिए आपसे इनवाइट की गई है और इससे पहले भी हमने एक वीडियो और पोस्ट डाली है वेबसाइट पर jobrasta डॉट कॉम पर, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो आवेदन है 24 फरवरी से स्टार्ट होने वाले हैं। जेई, एई या फिर आपके यहाँ पर अकाउंट ऑफिसर पोस्ट के लिए एक हज़ार पचहत्तर पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। तो इसके अलावा एक और वैकेंसी यहाँ पर इन्वाइट की गई है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में, जिसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है assistant personnel officer, junior legal officer, junior accountant, stenographer और junior assistant and commercial assistant post के लिए आपका रहेगा। तो इसके ऑफिशियल नोटिस के बारे में हम बात करने वाले हैं और 23 फरवरी 2021 के न्यूज़पेपर में भी फ्रेंड्स ये जानकारी आई है, तो आप अपने लोकल न्यूज़पेपर में भी ये चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। साथ में हमारी वेबसाइट jobrasta डॉट कॉम पर आप विजिट कर सकते हैं, यहाँ पर आपको लेटेस्ट अपडेट लगातार मिलती रहती है। बात करते हैं इस नोटिफिकेशन या इस शॉर्ट नोटिस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, समाचार पत्र में जारी करने के लिए आपको यहाँ पर नोटिस जारी किया गया है दैनिक भास्कर और टाइम्स ऑफ इंडिया में। तो समस्त संस्करण जो कि राजस्थान के रहेंगे उनमें आपको ये डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी। 23 फरवरी 2021 के न्यूज़पेपर में ये जारी किया गया है। अब क्या नोटिस जारी किया गया है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है ये फ्रेंड्स आपके रिक्रूटमेंट zero one slash two thousand twenty one है वेरियस पोस्ट के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट ये है ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है। और इसके बाद नीचे वैकेंसीज की डिटेल आपको यहाँ पर विभाग के अकॉर्डिंग मिल जाएंगी। तो 5 पावर कंपनीज है यहाँ पर, इनमें आपकी वैकेंसीज है टोटल बारह सौ पचानवे पोस्ट। असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर की 11 पोस्ट रहेंगी, जूनियर लीगल ऑफिसर के लिए 13 पोस्ट रहेंगी, जूनियर अकाउंटेंट के लिए 313 पोस्ट हैं, स्टेनोग्राफर के लिए 38 पोस्ट हैं और जूनियर असिस्टेंट के कॉमर्शियल असिस्टेंट के लिए 920 पोस्ट रहेंगी। तो सबसे बड़ी जो वैकेंसी यहाँ पर है इस नोटिफिकेशन में वो आपके अकाउंटेंट की है और उससे बड़ी है जूनियर असिस्टेंट या कॉमर्शियल असिस्टेंट की। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब जो ये फॉर्म है वो कब से स्टार्ट होंगे, तो फ्रेंड्स इसका जो लिंक है वो आपके 2 मार्च 2021 को ओपन हो जाएगा और 22 मार्च 2021 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है। तो ये बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आज के न्यूज़पेपर में भी आप इसको चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स ये शॉर्ट नोटिस है, पर यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन नहीं मिलेगा। क्वालिफिकेशन के लिए फ्रेंड्स हम बात करेंगे इसके ओल्ड नोटिफिकेशन की डिटेल्स के बारे में, और ये ओल्ड नोटिफिकेशन भी आपको jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाएगा, वहां पर आप इसकी डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। वैकेंसीज को अभी पढ़ना जरूरी नहीं है क्योंकि वैकेंसीज की जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो आपकी चेंज हो गई है। तो ये क्योंकि पुरानी नोटिफिकेशन है तो हम यहाँ बात करेंगे सैलरी की और पे स्केल की, साथ में एलिजिबिलिटी कंडीशंस की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपकी जो असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर है सैलरी आपकी सैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये रहेगी।
जेएलओ के लिए, अकाउंटेंट के लिए या फिर स्टेनोग्राफर के लिए तैंतीस हज़ार आठ सौ रहेगी और जूनियर असिस्टेंट के लिए बीस हज़ार आठ सौ आपकी रहने वाली है। ये आपका मिनिमम पे है और फिक्स सैलरी आपको यहाँ पर दी गई है। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो फ्रेंड्स जो एपीओ की वैकेंसी है इसके लिए हमने पहले ही वीडियो बना दिया है, जो कि फ्रेंड्स आप इस वाले वैकेंसी में देखेंगे तो नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगा। इसमें आपको ये वाली जो पोस्ट है वो आपको नहीं दी गई। जूनियर लीगल ऑफिसर में लॉ ग्रेजुएट होना आपका ज़रूरी है। जूनियर अकाउंटेंट में फ्रेंड्स यहाँ पर ग्रेजुएशन की डिग्री कॉमर्स में या बिजनेस एड में होना ज़रूरी है। पर्सनल ऑफिसर के लिए आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री एमबीए या फिर आपके पास यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और अकाउंटेंट में फ्रेंड्स जो कॉमर्स या बिजनेस एड की जो डिग्री है और या फिर एमकॉम है उसके साथ फ्रेंड्स आपके पास यहाँ पर ओ या हायर लेवल का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो रहेगी वो है स्टेनोग्राफर पोस्ट के लिए। स्टेनोग्राफर पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन की डिग्री मांगी गई है। अब आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री के साथ या तो ओ लेवल या उसे हायर लेवल सर्टिफिकेट है, या फिर कंप्यूटर कॉन्सेप्ट का एनआईएलटी का सर्टिफिकेट है, या आपके पास कोपा सर्टिफिकेट है, या फिर कोई भी डिग्री डिप्लोमा या सर्टिफिकेट है कंप्यूटर साइंस में, या फिर सीनियर सेकेंडरी में आपने कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट पढ़ा है, डिप्लोमा है कंप्यूटर साइंस में, या फिर राजस्थान स्टेट का जो सर्टिफिकेट है कंप्यूटर में आरएससीआईटी, ये अगर आपने किया हुआ है आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। जूनियर असिस्टेंट या फिर आपके यहाँ पर कॉमर्शियल असिस्टेंट की जो वैकेंसी है सेम आपका क्राइटेरिया रहेगा, ग्रेजुएशन की डिग्री, ओ लेवल या हाई लेवल सर्टिफिकेट, कोपा या फिर डिग्री या डिप्लोमा कंप्यूटर साइंस या एप्लीकेशन में, या फिर diploma computer science and engineering में, या फिर आरएससीआईटी। तो बेसिक आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन रहेगी। ग्रेजुएशन पास कैंडिडेट इन दोनों ही वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपको एक्स्ट्रा कंप्यूटर का सर्टिफिकेट शो करना होगा। आपके पास ओ लेवल है तो ओ लेवल अच्छी बात है, कोपा है तो कोपा का अगर आप सर्टिफिकेट दीजिए, आपने एज ए सब्जेक्ट पढ़ा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, डिग्री डिप्लोमा या फिर कोई सर्टिफिकेट में, या फिर आपके पास जो अपने राजस्थान का आरएससीआईटी होता है वो आपके पास है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपकी जो डिटेल्स हैं ये क्योंकि ये ओल्ड नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग है तो इनमें ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। एज क्राइटेरिया अठारह से तैंतालीस साल का आपका यहाँ रहेगा, अपर एज में आपको छूट मिल जाएगी और मेनली एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को ये काउंट होगा। अब यहाँ पर देखिए पीएच कैंडिडेट भी एलिजिबल है, साथ में आपको यहाँ पर इसका दिया गया है सिलेक्शन प्रोसीजर और एप्लीकेशन फीस। तो जनरल कैंडिडेट के लिए फीस जो रहेगी या ओबीसी कैंडिडेट के लिए फीस जो रहेगी वो साढ़े आठ सौ रुपये रहेगी क्रीमी लेयर के लिए, और नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी या फिर एससी एसटी बीसी के लिए साढ़े पाँच सौ रुपये रहेगी। अदर स्टेट कैंडिडेट अगर आप हैं तो भी साढ़े आठ सौ रुपये फीस आपको यहाँ देनी होगी। फीस ऑनलाइन मोड में आप जमा कराएंगे, फीस पे करने के बाद रिफंड आपको नहीं होगी। इसके बाद देखिए रिटन एग्जाम जो होता है उसमें आपको छः सेंटर्स चूज करने होंगे, जिसमें चार सेंटर आप चूज करेंगे राजस्थान के और तीन सेंटर आप चूज करेंगे राजस्थान के और तीन सेंटर करेंगे आप राजस्थान से बाहर के। तो ये दोनों ही वैकेंसीज में आपका ये एप्लीकेबल रहता है। इसके बाद यहाँ पर सिलेक्शन कैसे होगा, तो देखिए सिलेक्शन जो होगा वो फ्रेंड्स दो भागों में इसके एग्जाम को डिवाइड किया जाएगा।
किस तरह से, तो यहाँ पर देखिए 60% भाग होगा आपका, जो वेंटेज होगा वो आपके उस सेक्शन से होगा जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। और जो पार्ट बी होगा वो फ्रेंड्स आपके यहाँ पर होने वाला है, जो कि 40% वेंटेज होगा रीजनिंग का, मेंटल एबिलिटी का, मैथमेटिक्स का, general knowledge and everyday science का, हिंदी जनरल का या फिर जनरल इंग्लिश का। तो ये फ्रेंड्स आपका यहाँ पर रहेगा और इसमें भी क्या-क्या टॉपिक्स आपसे पूछे जाएंगे इसकी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। जेएलओ के लिए भी फ्रेंड्स सेम आपका 60% वेंटेज रहेगा और ये भी दो भागों में डिवाइडेड है। 40% आपका सेम आपका रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश, हिंदी और जनरल नॉलेज का रहने वाला है। तो यही आपका सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर रहेगा इन वैकेंसीज के लिए और इनकी डिटेल्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर में फ्रेंड्स यहाँ पर होगा क्या कि आपका जो रिटन टेस्ट होगा 40% जो आपका पार्ट है वो आपका reasoning, math, general knowledge, Hindi या इंग्लिश से रिलेटेड रहने वाला है। और इसके अलावा जो 60% पार्ट होगा वो फ्रेंड्स रहेगा आपके देखिए शॉर्ट हैंड का या हिंदी शॉर्ट हैंड का। तो इंग्लिश या हिंदी जो भी आप चूज़ करना चाहें वो आप कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जूनियर असिस्टेंट में देखिए 40% आपके एग्जाम का होगा जिसका सिलेबस आपको यहाँ दिया गया है और 60% पार्ट होगा आपकी टाइपिंग का। तो टाइपिंग आपको को चूज़ करनी है हिंदी या इंग्लिश में। स्पीड टेस्ट और एफिशिएंसी टेस्ट आपका 10-10 मिनट का होने वाला है, 25-25 मार्क्स का आपका ये रहेगा। तो ये आपको डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाती है और इसके अकॉर्डिंग ही आपका सिलेक्शन होगा। कोई भी इंटरव्यू आपका नहीं है, विदाउट इंटरव्यू आपका यहाँ पर ये सिलेक्शन प्रोसीजर होने वाला है। मतलब आपको एग्जाम पास करना है, स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट है तो वो पास करना है और आपका डायरेक्ट सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद। ये इसका ओल्ड नोटिफिकेशन है। जैसे मैंने कहा न्यू नोटिफिकेशन जल्दी ही जारी होगा क्योंकि फॉर्म इसके 2 मार्च से स्टार्ट होने वाले हैं, तो जल्दी ही आपको इसका भी नोटिस, ऑफिशियल नोटिस देखने को मिल जाएगा। तब तक के लिए जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है या ओल्ड नोटिफिकेशन का लिंक है वो आप jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स हमने बात की इस वैकेंसी के बारे में, और अगर आपको हमारी राजस्थान बिजली विभाग की वैकेंसी के अपडेट के बारे में अगर आपको डिटेल्स पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.